नमस्कार फ्रेंड, आपका अपना यूट्यूब चैनल electricals guide में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज मैं आप लोग को आ, पैनल कंपनी वाले ये पैनल जो बिल्डर होते हैं किस प्रकार से पैनल बनाते समय सीट की कटिंग करते हैं, उसको Bending करते हैं, मेज़रमेंट करते हैं, इसके बारे में जानकारी देने वाला हूँ। तो एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पे एक पैनल का जियो ड्राइंग लिया हुआ है। एक बक्सा है, पैनल नहीं है, एक इंक्लोज़र है कहना चाहिए इसको, हम लोग इंक्लोज़र कहते हैं। सपोज एक जे बी हो सकता है ये, है ना, जिसमें आप टीवी को, कंट्रोल टीवी को माउंट करते हैं। तो इसकी अगर साइज़ की बात करूँ तो आपका 400 का विथ दिया है, हाइट इसका 500 है और 300 का डेप्थ है, ठीक है। तो अगर इस इंक्लोज़र को बनाना है तो इस इंक्लोज़र को बनाने के लिए कितने साइज़ का आप सीट कटिंग करेंगे, उसको किस प्रकार से Bending करेंगे, इसके बारे में मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ, ठीक है। क्योंकि एक जो पैनल बिल्डर रहता है उसको हम लोग इसी प्रकार की एक ड्राइंग देते हैं फैब्रिकेटर को, और इस ड्राइंग को समझ कर वो पैनल के जो सीट है उसको मेज़रमेंट लेता है, फिर उसको Bending करता है, मेज़रमेंट लेके कटिंग करता है, फिर उसको Bending करता है, ठीक है, और वेल्डिंग करता है, फिर आपका पेंटिंग का प्रोसेस होता है। तो इस प्रकार से ये कंप्लीट होता है। तो वो कैसे मेज़रमेंट लेते हैं, आ, कैसे उसको Bending करते हैं, इसके बारे में आपको जानकारी दे दे रहा हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले आपका जो काम आता है वो आपका मेज़रमेंट का है। तो सपोज ये आपका एक बक्सा है, इंक्लोज़र है, इसका हम वो किस प्रकार से मेज़रमेंट लेगा आ, सीट का, वो मैं जानकारी दे रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए ये जो बक्सा है सबसे पहले वो क्या करेगा, ये वाला जो पार्ट दिख रहा है जो कि हाइट आपका 500 का दिख रहा है, और ये आपका जो ये जो डेप्थ है ये 300 का दिख रहा है, उसके बैक साइड का जो आ, सीट होगा, इसके बाद इस साइड का सीट होगा, ठीक है। तो आपको दो साइड है और ये जो बैक साइड, इनके जो सीट है इसको वो एक साथ कटिंग करेगा। तो इसको हम कैसे कटिंग करेंगे, बैक साइड का मेरा 400 है तो 400 मैं लूँगा, ठीक है। इसके बाद अगर साइड की बात करूँ तो ये 300 आ रहा है तो ये 300 लूँगा, और इधर भी आपका 300 आएगा तो इसको भी मैं 300 लूँगा, ठीक है। उसके बाद में आपका एक हम लोग इसको कॉलर कहते हैं, ये जो पोर्शन दिख रहा है इसको कॉलर कहते हैं, उसको बैंड करते हैं। और ये जो दिख रहा है आपको ये वाला पोर्शन, इसको अर्की बोलते हैं। तो ये जो कॉलर रहता है ट्वेंटी फाइव एम एम का लेते हैं, तो दोनों साइड हम twenty five twenty five M M का लेंगे। और ये जो आपका अर्की बोलते हैं इसको seventy point seventeen point five का लेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से ये जो सीट है आपका वन, इसके पीछे साइड टू एंड थ्री, ये जो तीन पोर्शन जो दिख रहा है, इस सीट का मेज़रमेंट के लिए हमको क्या साइज़ लेना पड़ेगा, फोर हंड्रेड, ये फोर हंड्रेड लिया मैंने, थ्री हंड्रेड ये वाला लिया, फिर अगेन थ्री हंड्रेड ये वाला लिया, फिर seventeen point five, seventeen five point आपका ये दो हो गया, और ट्वेंटी फाइव प्लस ट्वेंटी फाइव आपका ये और ये पोर्शन हो गया, ठीक है। तो टोटल आपका वन जीरो एट फाइव का सीट हो जाएगा। तो ये जो लंबाई कितना होगा, वन जीरो एट फाइव हुआ। तो देखिए मैंने ये वन जीरो एट फाइव का एक सीट ले लिया है। और हाइट, ये जो आपका हाइट दिख रहा है इसको क्या करना है आपको, इस इसी साइज का लेना है ना, इसमें किसी प्रकार के कोई चेंजेस नहीं करना है। तो मैंने हाइट ले लिया और लेंथ ले लिया, ठीक है। तो हमको ये वाला जो पोर्शन है वन टू थ्री, ये पोर्शन के लिए कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट हम देखते हैं।
तो ये देखिए मैं यहाँ पे लिखा हूँ, Bending कैसे करेगा हूँ, ये आपका कॉलर है 17.5 का, फिर आपको 25, हाँ सॉरी ये आपको 17.5 का अर्की है, फिर ये 25 का कॉलर है, बस इधर आपका 17.5 का आपका अर्की होगा, फिर आपको 25 का कॉलर होगा, उसके बाद आपका 300 300 का ये जो साइड देख रहे हैं वो है, और ये आपका 400 का है, ठीक है। तो एक बार ये बेंड होगा, उसके बाद में ये वाला बेंड होगा, फिर ये बेंड होगा, बस ही इधर का इसको बेंड करेंगे, इसको बेंड करेंगे और ये बेंड करेंगे, ठीक है। तो ये हमारी जो डिज़ाइन है किस प्रकार से निकल जाएगा, ये इस प्रकार से बन जाएगा ये, है ना। देखिए आप सबसे पहले आ, ये आपका 17.5 है, उसको मैंने बेंड किया, फिर आपका 25 को मैंने बेंड किया, फिर आपका 300 वाला बेंड होगा एक साइड, फिर आपको वैसी अगर दूसरे साइड की बात करें तो आपका 17.5 25 300 बेंड होगा, और ये तो हमको मिल ही जाएगा। जब इन इन दोनों इन दोनों को बेंड करेंगे तो इस टाइप का डिज़ाइन हमको मिल जाएगा। तो एक सीट ये हो गया, है ना, ये पार्ट बन गया। अब सेकंड पार्ट की बात करते हैं। सेकंड पार्ट में क्या आ रहा है, आपका ये जो टॉप है और जो बॉटम है वो सेम रहेगा, तो इसकी हम साइज ले लेते हैं, ठीक है। तो देखिए क्या होगा, आ, मेरा ये जो टॉप की बात कर रहा हूँ, देखिए मैं इस टॉप की बात करूँ, है ना, तो इस टॉप में क्या क्या आ रहा है, एक तो ये वाला लंबाई आ रहा है, इस लंबाई में कोई चेंजेस नहीं होगा, लेकिन ये जो लेंथ है आपका 300 का, ये लंबाई चेंजेस हो जाएगा। किस प्रकार से चेंज होगा मैं देख दिखा रहा हूँ आपको, ठीक है। ये तो 400 रहेगा, बट ये जो लंबाई आ रही है डेप्थ जिसको बोल रहे हैं वो 300 प्लस 25 आपका कॉलर हो जाएगा, और seventeen by five seventeen point five जो है क्या हो जाएगा वो अर्की हो जाएगा। तो इनको टोटल करेंगे तो आपका 342.5 आपका दो नंबर का सीट हो जाएगा। दो नंबर का सीट क्यों होगा, क्योंकि एक ऊपर का रहेगा और एक नीचे का रहेगा। तो आपको 400 मतलब ये वाला और ये वाला जो लेंथ है ये आपका three hundred forty two point five का दो सीट आपको काटना पड़ेगा। तो हमको कौन सा ये डिज़ाइन मिल जाएगा, ये आपको ये वाला पोर्शन और ये वाला पोर्शन मिल जाएगा, ठीक है। तो हमको एक पोर्शन बस बचा हुआ है, आपका एक मिल गया, दो मिल गया, तीन, चार, पाँच मिल गया। छठवें नंबर का ये जो डोर है, सामने डोर होगा वो आपका छूटा हुआ है, ठीक है। तो डोर को किस प्रकार से करेंगे ये मैं बता रहा हूँ आपको। देखिए डोर में क्या क्या आ रहा है, एक तो हाइट आ रहा है 500 का और एक आपको 400 का ये जो विथ आ रहा है, है ना। तो सबसे पहले मैं हाइट की बात करता हूँ। तो हाइट में क्या हो जाएगा आपका 25 और 25 माइनस हो रहा है, ये 25 25 माइनस कैसे होगा बता रहा हूँ मैं आप लोगों को। देखिए ये जो डोर बनेगा ये इतना बड़ा बनेगा, है ना, क्योंकि और ये तो हमने 25 25 बेंड कर चुके हैं पहले से, तो इसमें हमको ढकने की ज़रूरत नहीं है। तो ये जो 25 25 है मैंने ये माइनस कर दिया, ये देखिए twenty five twenty five minus किया फाइव हंड्रेड में, और प्लस फिफ्टीन प्लस फिफ्टीन ये क्या होगा, ये जो अर्की निकला हुआ है, ये जो अर्की निकला हुआ है इसमें वो फिट हो जाता हूँ, ठीक है। तो उसके लिए हम दोनों साइड दोनों साइड पंद्रह पंद्रह एम एम का और ऐड करते हैं। तो ये जो फाइव हंड्रेड है हाइट, वो हमको फोर एट्टी का कटिंग करना पड़ेगा, है ना, साइज लेना पड़ेगा। वैसे ही अगर फोर हंड्रेड वाली बात करते हैं, फोर हंड्रेड मतलब किसकी बात कर रहा हूँ मैं, ये वाला पोर्शन जो है फोर हंड्रेड, तो ये जो फोर हंड्रेड है इसमें क्या करेंगे आप twenty five twenty five minus करेंगे और plus fifteen plus fifteen add कर देंगे तो ये थ्री एट्टी का हो जाएगा। तो ये आपका एक नंबर का ये सीट हो जाएगा, है ना। तो आपका क्या हो जाएगा, फोर एट्टी एंड थ्री एट्टी का एक सीट हो जाएगा। और इसको आप आ, कैसे बेंड करेंगे, फिफ्टीन फिफ्टीन एम एम, पंद्रह पंद्रह एम एम, इस चारों तरफ से ऐसा ये बेंड हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये फ्रंट डोर बन जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से ये जो इंक्लोज़र है ये कंप्लीट हो जाएगा और इसको आप जोड़ देंगे। तो एक छोटा सा ये एग्जांपल था, आ, एकदम से बड़ा अगर पैनल का मैं एग्जांपल दूंगा और उसको समझाने की कोशिश करूंगा तो वो बड़ा दिक्कत हो जाएगा। तो आज मैंने एक छोटा सा पैनल को समझाने की कोशिश की है। फ्रेंड, अगर यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही साथ मेरे चैनल electricals guide को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए। और आप इससे रिलेटेड और भी जानकारी चाहते हैं तो प्लीज़ नीचे कमेंट कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए ताकि मैं इस पर वीडियो बना सकूँ। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.